अध्ययन वेग्यानिकों ने दुनिया के सबसे प्राचीन सांपों की प्रजाती की खोज की हाल ही में वेग्यानिकों ने एक खोज के बाद खुलासा किया है कि उन्होंने सांपों के सबसे पुरानी प्रजाती की खोज कर ली है वेग्यानिकों ने इलेंड के दक्षिन में एओफिस अंडर उड़ने नामक स्थान पर एक छोटे साप के अवशेशों की खोज की है इन अवशेशों के बारे में बताया जा रहा है कि यह सबसे पुराना साप है इस शोद के मताबिक साप 140-166 मिलियन साल पहले रहने वाले साप है यही नहीं शोद करताओने पुर्तगाल में एक मीटर लंबे साप के अवशेश मिले है वहीं उत्री अमेरिका के डाय वालो फिस गिल मोरी प्रजातियों के अवशेश मिले है इस साप की तुलना यूरोपिय साप से की जा रही है लेकिन उत्री अमेरिका में मिले साप के अवशेश नदी के पास अंतर देश के खोजेगे थे जबकि यूरोपिय साप मुख्य रूप से दलधली इलाकों तक पर रहते थे वेग्यानिक इस बारे में बताते है कि खोजेगे सांपों की प्रजातियां लगभग 140 से 160 मिलियन वर्ष पहले जीवित थे यही तथे इस खोज का पास बना रहे हैं क्योंकि इनकी खोज के पहले सोचा गया था कि सांप लगभग 100 मिलियन साल पहले दिखाई देते थे जो कि इस खोज के बार गलत साबित हो गई है बताया जा रहा है कि इस से पहले खोज की गई सांप की प्रजाती के मताबिक यह 100 मिलियन पुराने है